Tu Jhoothi Main Makkaar. हर कपल की कहानी जो फैमिली से जुड़ी हुई होती है। काफी अच्छी डायरेक्शन थी luv ranjan की, पर हाँ जैसा एक्सपेक्ट किया था मैंने वैसी नहीं थी, इसलिए वो मजा नहीं आया। एंडिंग जब हुई तो वो हैप्पी एंडिंग थी जो मुझे चाहिए नहीं थी। इसकी एंडिंग और अच्छी हो सकती थी, थोड़ा सा अलग कुछ कर सकते थे, लेकिन होता है ना, bollywood है, ड्रामा और हैप्पी एंडिंग होना तो ऑब्वियस सी बात है। इसीलिए ही ये एक टिपिकल bollywood मूवी थी। मुझे लग रहा था कि luv ranjan है तो थोड़ा कुछ इनोवेटिव लाएंगे, पर ठीक है, फैमिली भी इंपॉर्टेंट है और ये टॉपिक कुछ ज्यादा ही होता है कपल्स के बीच में, तो पूरी फैमिली के साथ ये फिल्म देखने जाना। और अगर कपल हो, शादी होने वाली है तो फिर तो जरूर जाना, क्योंकि तुम बहुत ज्यादा रिलेट कर पाओगे। तो फिर अब आते हैं कि क्या चीज अच्छी लगी और क्या चीज नहीं अच्छी लगी मुझे। हमेशा की तरह शुरुआत करते हैं बैकग्राउंड म्यूजिक से, जो बहुत ही अच्छा था। ऐसा बिल्कुल नहीं लगा था कि इस फिल्म में बैकग्राउंड म्यूजिक बहुत अच्छा हो सकता है और मैचिंग हो सकता है, लेकिन एक्सपेक्टेशन से ऊपर था, बहुत अच्छा था, मजा आ रही थी, सीन को रियल बना रहा था। फिर दूसरी चीज जो मुझे अच्छी लगी वो थी स्क्रिप्ट। काफी न्यू स्क्रिप्ट दिख रही थी, क्योंकि ट्रेलर में जो देखा उससे काफी अलग था। ट्रेलर तो सिर्फ आंखों का धोखा था, और मैं जो ट्रेलर में ढूंढ रहा था कि भाई ये झूठी कैसे होगी, वो फिल्म ने बहुत अच्छी तरीके से सेटिस्फाई किया। तीसरी चीज जो बहुत ही लाजवाब थी और मेरे हिसाब से इसने सबसे ज्यादा जान फूकी इस फिल्म में, जो है सपोर्टिंग कास्ट। सपोर्टिंग कास्ट इतनी अच्छी थी, इतनी अच्छी चुनी हुई थी कि हर एक अपने कैरेक्टर पे बहुत जच रहा था और अपने कैरेक्टर डायलॉग्स को बखूबी निभा रहा था। चाहे बस्सी को ले लो, बस्सी की वाइफ के कैरेक्टर को ले लो, या फिर कोई भी फैमिली के कैरेक्टर को ले लो, सबने बहुत बढ़िया रोल निभाया। और एक बात मेन चीज जो है, ये फिल्म थी Ranbir Kapoor फिल्म, मतलब कि ये कैरेक्टर Ranbir Kapoor के अलावा और कोई शायद इतना अच्छा नहीं निभा पाता। तो भाई Ranbir Kapoor साहब मेरी नजरों में थोड़ा बहुत तो ऊपर आ चुके हैं अब आप। और चौथी चीज जो मुझे बहुत अच्छी लगी ना, वो था कार्तिक आर्यन का कैरेक्टर। क्या बेइज्जती की है कार्तिक आर्यन की, ऐसा फुद्दू सा कैरेक्टर देके उन्हें। और हाँ, pyaar के पंचनामा का रेफरेंस भी इसमें दिया है बैकग्राउंड म्यूजिक से, जब कार्तिक आर्यन जा रहे होते हैं। देखो ये स्पॉइलर नहीं था, हर किसी को पता था कार्तिक आर्यन आएंगे, और इतना कोई खास कैरेक्टर नहीं है जो तुम इसे स्पॉइलर मान लो। चलो अब बात करते हैं कि क्या चीजें इनमें अच्छी नहीं थी। एक स्क्रीन प्ले, फर्स्ट हाफ बहुत ज्यादा ही लंबा था और इतना बोरिंग था कि भाई मैं वेट कर रहा था इंटरवल कब होगी। पर हाँ, बस वेट करो कि सेकंड हाफ शुरू हो, क्योंकि इंटरवल से जस्ट पहले एक बड़ा सा ट्विस्ट आता है जो कि पूरी फिल्म को बहुत रोमांचक बना देता है, और उसके बाद तुम्हें फिल्म में मजा ही मजा आने लगेगी जब तक कि फिल्म हैप्पी एंडिंग की तरफ ना बढ़ने लगे। दूसरी चीज ये कि इन्होंने यहाँ फैमिली को अच्छा दिखाने की कोशिश तो करी, लेकिन ये क्यों बताया कि हर बार सेक्रीफाइस फैमिली या लड़का ही करे। अगर लड़की को चाहिए तो उसे भी तो बोलना चाहिए ना, हर बार लड़का ही। luv ranjan सर एक आप ही तो हैं जो हमारी इतनी सारी मुसीबतें बाहर निकाल के ला रहे हैं, क्योंकि लड़कों की फीलिंग्स के बारे में तो कोई बात ही नहीं करता। क्यों भाई, थोड़ा सा तो बदल जाओ प्लीज। पर हाँ, एक और चीज ध्यान में रख लो, ये फैमिली फिल्म है पर इतनी भी ड्रामेटिक नहीं है। बहुत अच्छी फिल्म है, बहुत कॉमेडी है, बहुत एंटरटेनिंग भी है। ये ऐसी कोई फैमिली फिल्म नहीं है जो तुम्हें रुला डाले। एक बार तो मस्ट वॉच फिल्म है ये, देखना ही चाहिए। फैमिली के साथ देखो या अलग देखो, लेकिन देखना जरूर।
ओवरऑल ये मूवी मुझे ठीक ठाक लगी, एक बार देखनी ऐसी थी, बार बार तो शायद ना देख पाओ। और हाँ, स्पेशली लड़कों ये मूवी जाके देखना, और कपल्स हो तो फिर तो देखो यार, किस चीज का वेट कर रहे हो, जाते हो ना थिएटर्स में, अभी भी चले जाओ। बस यहीं तक था मेरा रिव्यू। और हाँ, मुझे पता है मैं काफी टाइम के बाद वापस आया हूँ, लेकिन अब शायद रेगुलर हो जाएगा, तो भाई सब्सक्राइब किए बिना मत जाइएगा, क्योंकि मार्च में बहुत सारी फिल्में आ रही है। तो अगर उन सब फिल्मों का रिव्यू तुम्हें चाहिए मेरे चैनल से तो पता ही है तुम्हें क्या करना है। और हाँ, at the end happy Holi. तो मिलते हैं किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।